पहला सवाल आज जाता है Tehseen Poonawalla को, और Tehseen Poonawalla, आज मेरा सवाल बस इतना है, पिछले पांच दिनों में जो गुहार लगाई जा रही थी न्याय के लिए, बंगाल की बेटी के लिए, हमारी डॉक्टर बेटी के लिए, आज वो एक कदम और आगे सवाल उठ गए हैं। रात को जब प्रोटेस्ट हो रहा है तो जिस तरह से प्रोटेस्ट पर आक्रमण हुआ, जिस तरह से कोशिश हुई है, और ये आरोप ही नहीं, ये सवाल जायज भी लगता है कि क्या वहां के सारे सबूत मिटाने की कोशिश की गई है? कहीं किसी सर्वर रूम में तोड़फोड़, कहीं सीसीटीवी में तोड़फोड़, कहीं लोगों पर हमला, कहीं नर्सों पर हमला। आज, आज राहुल गांधी ने कोई सवाल नहीं उठाया कि देश में कोई कहीं पर कानून व्यवस्था है या नहीं। आज उन्हें बंगाल जाने की फुर्सत नहीं है, ये सवाल उठाने की फुर्सत नहीं है, क्योंकि ये, अ, तृणमूल कांग्रेस का बंगाल है, ये बाकी भारत को आंख बंद करके रख लेना चाहिए। और जब वो पांचवें दिन ट्वीट करने पे उतरे तो उन्हें कठुआ की ज्यादा याद आई। याद करिए, कठुआ को याद करिए, उन्नाव को याद करिए, हाथरस को याद करिए, लेकिन कठुआ में लाल सिंह को दोबारा टिकट किसने दी? ये सवाल कभी जहन में नहीं आता। और बंगाल पे इतनी चुप्पी क्यों Tehseen Poonawalla?
नमस्कार नाविका जी, thank you आपके शो में शिरकत करने का मौका मिला। मुझे समझ में नहीं आ रहा शिर-, अ, चुपकी कैसी है। राहुल जी ने तो, अ, पहले ट्वीट कर दिया था कल, प्रधानमंत्री जी आज बोले, वो भी मैं बार-बार आपके शो पे कहता था माननीय प्रधानमंत्री जी बोलते क्यों नहीं, तो आज उनमें बोलने पे मजबूर, मजबूर हो गए क्योंकि देश का प्रेशर था। अब तक गृह मंत्री जी ने तो कुछ बोला भी नहीं है। और देश की सुरक्षा या तो प्रधानमंत्री के हाथ में होगी या तो सूबे की सुरक्षा चीफ मिनिस्टर के हाथ में होगी। चीफ मिनिस्टर को इतना क्रिटिसाइज किया और स्टेट को क्रिटिसाइज किया, यहां तक कि इंडिया अलायंस खुद कांग्रेस और लेफ्ट दोनों सड़क पर है, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अगर कोई पार्टी पॉलिटिक्स कर रही है और रेप पे पॉलिटिक्स करती है, वो सिर्फ है भारतीय जनता पार्टी। वरना मुझे बताइए, आसाराम बापू जी को क्यों निकाल रहे, राम रहीम, अ, क्यों को क्यों इस वक्त निकाल रहे, पहले क्या बोले मुख्यमंत्री ने, पूर्व मुख्यमंत्री, वो जरूरी है, अब क्यों निकाल रहे जेल के बाद? भाजपा संदेश खाली की महिलाओं के लिए खड़ी होती है, होनी भी चाहिए, लेकिन हमारी रेसलर महिलाओं के लिए खड़ी नहीं होती। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा सबके लिए खड़े होते हैं। यही अंतर है राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा में और माननीय मोदी जी और अमित शाह जी में। इसलिए शायद आपकी अपेक्षा भी और Times Now Navbharat के व्यूअर्स की अपेक्षा भी राहुल गांधी से, माननीय प्रधानमंत्री से कुछ नहीं है।
Shehzad Poonawalla, आज शब्दों की किफायत इतनी नजर आ रही है कि Tehseen Poonawalla ने अपने साठ सेकंड होने से पहले ही अपनी बात खत्म कर दी। Shehzad Poonawalla, निशब्द हूं, क्या कहूं।
आप ही जवाब दे दीजिए।
देखिए नाविका जी, जिस पश्चिम बंगाल में हम हमेशा रविंद्रनाथ टैगोर जी की बात करते थे कि the mind is without fear and the head is held high, city of joy, आज सिटी ऑफ भय बन गया है। किस प्रकार से माँ माटी मानुष नहीं बलात्कारी बचाव में तब्दील हो चुका है। टीएमसी का मतलब तृणमूल कांग्रेस नहीं, तानाशाही मुझे चाहिए। देखिए, कल स्वतंत्रता दिवस के पहले महिलाएं सड़कों पर थी, डॉक्टर सड़कों पर थे, न्याय मांग रहे थे उस बेटी के लिए, और उस समय पर हजार से ज्यादा गुंडे घुस जाते हैं उस भीड़ में, उस पूरे मूवमेंट को डिस्क्रेडिट करने के लिए हिंसा अपनाते हैं, पुलिस नदारद हो जाती है, उस अस्पताल में घुस जाते हैं जहां पर यह कांड हुआ है, वहां पर तोड़फोड़ करते हैं। और पश्चिम बंगाल के जो kolkata के जो पुलिस कमिश्नर है वो मीडिया को दोष देते हैं, बोलते हैं हमने बहुत अच्छा जॉब किया। mamata banerjee कह रही है मैं सत्रह तारीख को मार्च निकालूंगा। अरे किसके खिलाफ? हेल्थ मिनिस्टर, होम मिनिस्टर आप है, आपने प्रिंसिपल को प्रमोट किया, आप ही की पुलिस फोर्स में ये रॉय व्यक्ति था, आप ही ने जिस प्रकार से हेल्थ मिनिस्ट्री और होम मिनिस्ट्री ने जो कार्य किया है उसकी वजह से जो कोर्ट है उसने सीबीआई को मामला ट्रांसफर किया, परंतु पहले दिन से एविडेंस डिस्ट्रॉय करने की जो कवायद लगी हुई है वो कल रात को और भी प्रबल हुई। पहले आपने देखा रेनोवेशन कराने लग गए, पहले सुसाइड का उसको रंग देने लगे, और आज हमने देखा है कि सीसीटीवी से लेकर क्या क्या नहीं डिस्ट्रॉय किया गया है। और Tehseen Poonawalla आकर कहते हैं कि राजनीति BJP कर रही है। अरे Tehseen Poonawalla मुझे छोड़िए, साकेत गोखले का ट्वीट पढ़कर सुनाता हूं, इंडिया अलायंस के ही नेता है। Define the height of irony. Rahul Gandhi Kathua Kolkata बोलते हैं अपने ट्वीट में कल, अरे राहुल गांधी कठुआ के जो अपराधियों को बचाने वाले लाल सिंह है उसको तो आप लोगों ने सपोर्ट किया और उसको पार्टी में लिया। ये साकेत गोखले का ट्वीट है भाई। कि दूसरे साथी है समाजवादी पार्टी, मोईद खान और नवाब जैसे इनके नेता है। समाजवादी पार्टी के नेताओं के बारे में राहुल गांधी का एक स्टेटमेंट बता दीजिए, बारह साल की बच्ची के साथ बलात्कार किया। राजकुमार भाटी जी बताइए मोईद खान को कब निकालेंगे? नवाब जो नवाब यादव है उसको से तो किनारा कर दिया, हालांकि नेता आप ही का है, परंतु ये सिलेक्टिव आउटरीच है, ये दिखाता है कि सिलेक्टिवली किस प्रकार से आक्रोशित होना है। और आज जब पश्चिम बंगाल की सरकार से इस्तीफा मांगना है, Tehseen Poonawalla आखिरी बात कह रहा हूं, आपने बोला ना कि भाजपा सियासत करती है, अधीर रंजन चौधरी ने कहा है कि ममता दीदी को अपने पद पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है। राहुल गांधी इसको स्वीकारते हैं, हाँ या ना?
सवाल, सवाल आज है कि ये इतना सेक्युलर साइलेंस, ये इतना इंडिया साइलेंस क्यों है?
नहीं, बिल्कुल कहीं साइलेंस नहीं है। kolkata की घटना को लेकर सभी पार्टियों की ओर से पूरा देश आक्रोशित है, सबको चिंता है और जो बेटी के साथ वहां हुआ उस पर सबको चिंता होनी भी चाहिए। और फिर उसके बाद प्रदर्शनकारी डॉक्टरों के ऊपर जिस तरह से हमला हुआ वो और भी ज्यादा चिंताजनक है। और पूरे देश में महिलाओं के प्रति अपराध जिस गति से बढ़ रहे हैं, जगह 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 बीभत्स घटनाओं की खबरें आ रही हैं, इस पर हमें सभी राजनीतिक लोगों को, प्रशासन के लोगों को, पुलिस के लोगों को और मीडिया के लोगों को आत्मचिंतन और आत्ममंथन करना चाहिए कि हम में कमी कहाँ है, क्या वजह है, कानून की कमी है, सामाजिक सोच की कमी है, हमारे संस्कारों की कमी है, हमारी संस्कृति की कमी है, इस तरह की घटनाएं क्यों बढ़ती जा रही हैं। लेकिन जो आप सवाल पूछ रही हैं नाविका जी, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार और भारतीय जनता पार्टी का मीडिया इसको लेकर चिंतित नहीं है कि महिलाओं के प्रति अपराध बढ़ रहे हैं। उनकी चिंता केवल एक रहती है, विपक्ष को किस तरह बदनाम किया जाए, विपक्ष को कैसे कटघरे में खड़ा किया जाए। kolkata जैसी विभत्स घटना मुजफ्फरपुर बिहार में भी हुई है, बेटी के साथ इतनी नृशंसता की गई है, पूरा सरकार भी मौन है और मीडिया भी मौन है। उत्तर प्रदेश में आज की खबर है, झांसी में एक तीन साल की बेटी के साथ ये घटना हुई है और उसे नाले में फेंक दिया गया हत्या करके। एक और घटना हुई, एडीओ इस स्तर का आदमी एडीओ की नौकरी करता, चार साल की बच्ची के साथ नृशंसता की है उसने। और उधर जो है एक बेटी बरेली की साइड में, वो नर्स थी, जिस दिन यह घटना हुई अगले ही दिन वो घटना हो गई। नर्स थी, उत्तर प्रदेश की रहने वाली है, उत्तराखंड में नर्स थी, उसको झाड़ियों में पकड़ के उसके साथ रेप हुआ और उसकी हत्या कर दी, उसकी चुन्नी से गला घोट के। कहीं कोई आवाज नहीं है, कहीं बिल्कुल शांति छाई हुई है। चुन चुन के घटनाओं को चुन चुन के, और फिर एक ही सवाल पूछा जाता है तुरंत, विपक्ष मौन क्यों है, विपक्ष मौन क्यों है।
आप जब हाथरस हुआ था तो आपको पूरे देश की घटनाएं नहीं याद आ रही थी, क्योंकि रेप सिर्फ उस दिन, उस दिन भी सिर्फ हाथरस में नहीं हुआ था, देश में कई ऐसे इंसिडेंट हुए थे। लेकिन आपने हाथरस को मुद्दा बनाया और ठीक किया। हाथरस में जो हुआ निर्मम था और एक तरह से एडमिनिस्ट्रेशन का कोलैप्स था। मैं बिल्कुल नहीं कह रही कि जो आप कर रहे थे गलत, लेकिन आज जो आप कह रहे हैं कि कलकत्ता में हुआ तो बरेली में हुआ तो मुजफ्फरपुर में हुआ, मैं इसी सोच की बात कर रही हूं। और आज Tehseen Poonawalla ने भी कहा कि प्रधानमंत्री और, अ, अमित शाह जी ने कुछ नहीं बोला। वो बोलते तो आप क्या कहते? अरे देखा ना, पॉलिटिक्स कर रहे हैं, ये तो प्रधानमंत्री हैं, इन्हें तो पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए, ये तो गृह मंत्री हैं, इन्हें तो पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए। चित भी मेरी नहीं हो सकती, नहीं हो।
मुझे कुछ कहना है, मुझे कुछ कहना है,
जी Tehseen
मुझे कुछ कहना है, मुझे कुछ कहना है, मुझे कुछ कहना है जी, मुझे कुछ कहना है।
कहिए सर।
आपने कहा हम कहेंगे प्रधानमंत्री जी ये नहीं क्यों, मैं आपको, आप कहोगे कि हम कहेंगे प्रधानमंत्री जी पॉलिटिक्स क्यों कर रहे हैं। निर्भया का जब की जब घटना हुई उस वक्त के वर्तमान प्रधानमंत्री ने देश को संबोधित किया। संबोधित करते उन्होंने अपनी गलती मानी, कानूनों में बदलाव लाया और उसके बाद एक देश को आशा की किरण निकली। वर्तमान प्रधानमंत्री 10 साल से प्रधानमंत्री आज बोले हुए और वो भी रेड फोर्ट से। मुझे पता है कब उन्होंने देश को संबोधित किया, हाथरस पर कब बोले उन्होंने, उन्नाव पर कब बोले। मैं ये पूछ रहा हूं कि बृजभूषण शरण सिंह जिसके खिलाफ आप लड़ी नाविका जी, वो उन महिलाओं को, उन जिस्म के उन भागों को छू रहा था प्रोटीन के लिए जहां पर वे प्रोटीन मांग रहे थे।
नाविका, नाविका,
वो आज अपने बायोडेटा में लिखता है मोदी जी का परिवार, उस पर क्या एक्शन हुआ, ये सवाल है।
नाविका, नाविका, मैं अब जवाब देता हूं, मैं अब जवाब देता हूं नाविका, बृजभूषण वाले मामले से ही जवाब देता हूं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कभी किसी विषय पर भागती या छिपती नहीं है, उसको एड्रेस करती है, वॉटअबाउटरी नहीं करती है। बृजभूषण शरण सिंह ने जो किया उसका कोई भी समर्थन नहीं करता। आईओए की कार्रवाई, रेसलिंग फेडरेशन की कार्रवाई, सुप्रीम कोर्ट की पुलिस की कार्रवाई और उसके अलावा उसका पार्टी का टिकट भी काटा गया, पर आपने लाल सिंह को टिकट दिया। आप बोलते राहुल गांधी बहुत बोलते, मोदी जी नहीं बोलते। संदेश खाली पर राहुल गांधी का क्या बयान आया आप बता दीजिए। ताजमुल ने जो उत्तर दिनाजपुर में महिला को पीटा उस पर क्या बयान आया? मालदा में आदिवासी महिलाएं निर्वस्त्र की गई उस पर क्या बयान आया? बंगाल में जो अभी हुआ पांच दिन बाद बयान आया, आज की घटना पर कोई बयान नहीं आया। नेहा हिरेमत को कर्नाटका में मारा गया, नेहा हिरेमत पर कोई बयान आया, कोई मिला उससे परिवार से? और बता दीजिए समाजवादी पार्टी के मोहित खान पर और नवाब यादव पर क्या बयान आया राहुल गांधी का? कोई कार्रवाई की बात की? यही अंतर है हम में और आप में। हम कार्रवाई करते, किसी को बचाते नहीं, आप बचाते हैं।
सवाल वारिस पठान में ये पूछना चाहती हूं कि अगर बंगाल में लॉ एंड ऑर्डर का सवाल पूछा जाए तो क्या ये जवाब आएगा कि आप इस देश को बांग्लादेश बना रहे हैं? क्या हमें अपने देश के अंदर नहीं देखना कि क्या चल रहा है? क्या उस बेटी के लिए हम आवाज भी नहीं उठा सकते? वारिस पठान भाई, सवाल ये है कि हम अपनी लाल लकीर कहाँ खींचेंगे, कब खींचेंगे? हर मुद्दे पर हम मुद्दे को घुमाने की कोशिश क्यों करते हैं? मैं नहीं कह रही कि सिर्फ बंगाल में ऐसा हुआ, लेकिन जो हुआ और जो अब तक सामने आया है वो एक बर्बरता की तस्वीर दिखाता है। वो दिखाता है कि आज हम अपना स्वतंत्रता दिवस तो मना रहे हैं, लेकिन स्वतंत्रता कैसी जब रात के 12 बजे 15 अगस्त जब चढ़ता है उस वक्त इस देश में डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट्स पर, स्टूडेंट प्रोटेस्टर्स पर लाठी चार्ज हुआ, हजार गुंडों ने आक्रमण किया, हॉस्पिटल में तोड़फोड़ की, नर्सों को मारा पीटा। क्या हम इस बात पर सवाल भी नहीं उठा सकते?